आदर्णिय सभापती जी मैं हाँ आदर्णिय राख्ष्पती जी के अभिभाशन की चर्चा में भागिदार बनने के लिए उपस्तित हुआ हूँ और मैं आदर्णिय राख्ष्पती जी के भाशन को मेरी तरफ से आदर पुर्वक धन्यवाद भी देता हूँ अभिनान्दन भी करता हूँ आदर्णिय सभापती जी यह पचतरवा गनतंत्र दिवस अपने आप में एक महत्वपुन मैल्स्टोन है और उस समय समिधान की यात्रा के इस महत्वपुन पढ़ाओ पर राश्पती जी का भाशन उसका एक अइतिहासिक महत्वप भी रहता है और उन्होंने अपने भाशन में भारत के आत्मयुस्वात के बाप कहीं है भारत के उजबल भविष्य के परति वीश्वास को प्रगट किया है और भारत के कोटी कोटी जनों का जो सामर्द है उस सामर्द को बहुती कम शब्दों में लेकिन बहुती शांदार तरीके से देश के सामने सदन के माध्यम से पस्तुट किया है मैं राश्पती जी के इस प्रेरक उद्वोधन के लिए और राश्ट को दिशा अंदर देश के लिए अले एक प्रकार से विक्षीद भारत के संकल्प को सामर्थ देने के लिए रदय से बहुत बहुत आभार्यत चर्चा के दर्म्यान अनेक मान्य सदेश्यों ने अपने विचार रखे और चर्चा को सम्रुद्द करने का अपने अपने तरीके से प्रयास भी किया इस चर्चा को सम्रुद्द करने के प्रयास करने वाले सभी आधन ये साथ्यों का भी मेरे दय से अभार्यत करता हूँ कुछ साथ्यों के लिए आलोचना करना कड़ी बाते करना ये उनकी मजबूरी थी उनके प्रतिवी में संवेद्राय प्रकट करता हूँ मैं उत दिन तो कहनी पाया लेकिन मैं खड़ी जी का विशेष आभार्य प्रकट करता हूँ बहुत ध्यान से सुनजाता खड़ के जूद दिन गा है और ऐसा मिलना जाए ऐसा बहुत कम मिलता है लोग सबा में तो कभी भी मिल जाता है लेकिन आजकल वह दूसरी डूटी पर है तो मनुरंजन कम मिलता है लेकिन लोग सबा में मनो रहें जी जो कमी हमें खड़ रही है उच दिन आपने पूरी कर दी और मुझे प्रसंता इस बात की थी कि मन ने खड़गे जी काफी लंबा और बड़ी इंताहां बजे से इस्थानती से भोल रहते है समय भी कभे लिया था तो मैं सोच रहा था कि आज़ादी मिली कैसे इतना सारा बोलने के अज़ादी मिली कैसे सोच तो रहा था लेकिन बाद में मेरे ध्यान में आया कि दो स्पेशल कमांडर जो रहते नों उस दिन नहीं थे और इसलिए भावद भरपूर फाइदा स्वतंत्रदा का आदन्य खरगेजी ने उठाया कि अज़े लगता है कि उस दिन खरगेजी ने सिनेमा का एक गाना सुना होगा कि ऐसा मोका फिर कहां मिलें और खरगेजी भी कि एंपार नहीं है कमांडर नहीं है तो चौके शके मारने में मजा आ रहा था उनको लेकिन एक बात खुशी कि रही है उन्होंने जो चार सो सीट एंडिये के लिए आशिरवाद दिया रहे जो अब आशिरवाद को आपके आशिरवाद मेरे श्राकों पर अब आपको आसिरवाद मेरे इस खरगें आधनिया सभापती जी मैंने आधनिया सभापती जी मुझे मुझे पिछला पिछले वर्ष का वो प्रसंद बराबर याद है उस सदन में हम बैठते थे और देश के प्रधान मंत्री की आवाज को गला गोंटे का वर्पूर प्यास किया रहे है हम बड़े धैरिय के साथ बड़ी नमरता के साथ आपके एक एक शब्द को सुनते रहे हैं और आज भी आप न सुनने की तैयारी के साथ आए हैं आप न सुनने की तैयारी के साथ आए हैं लेकिन मेरी आवाज को आप गमान ही सकते हैं देश की जन्ता ने इस आवाज को ताकत दी हुई है देश की जन्ता के आजिजवात से आवाज निकल रही हैं और इसलिए आपने पिछली बार मैं भी इस बार पूरी तैयारी के साथ आया हूँ मैंने सोता हूँ था कि शायद आप जैसे वेक्तिस हजन में आए हैं तो मर्यादाओं का पाहन करेंगी लेकिन डेर पूने दो घंटे तक क्या जुल्म किया था आप लोगोंने मुझ पड़ और उसके बाद भी माने एक भी शब्दों की मर्यादाय तोड़ी नहीं अधनिय सभापती जी मैंने भी एक प्रांशना की है और प्रांशना तो कर सकते हैं और मैं तो करता रहता हूँ पसिम मंगाव से आपको जो चैलेंज आई है पसिम मंगाव से चैलेंज आईगी है कि कॉंग्रेस चार सो चारीस पार नहीं कर पाएगा चारीस पार नहीं कर पाएगा मैं प्रार्था करता हूँ कि आप चालीस बचा पाएगा आदरिये सभापती जी हमको बहुत सुनाया गया है और अपने सुना है लोक कंत्र में आपका कहने का अधिकार है और हमारी सुनने की जिम्मेवारी है और आज जो भी जो भी बाते हुई है उसको मुझे देश के सामने रखनी चाहिए अद इसलिए मैं प्रयास करूंगा आदरिये सभापती जी यह जब सुनता हूँ उधर भी सुना इधर भी सुना मेरा विस्मास पक्ता हो गया है कि यह पार्टी सोच से भी आउट्डेटर हो गई है और जब सोच आउट्डेटर हो गई है तो उन्होंने अपना कामकाट भी आउट्सोर्स कर दिया है देखते ही देखते इतना बड़ा दल इतने दशकोत पर तक देश पर राज करने वाला दल ऐसा पतन है ऐसी गिरावट हमें खुर्शे नहीं हो रही है हमारी आपके प्रती संबेदनाए हैं लेकिन डॉक्टर क्या करेगा जी पेशन्ट कुद्ध आगे क्या बोलूँ आदेने सवामती जी यह बात सही है कि आज बहुत बड़ी-बड़ी बाते होती है सुनने की ताकद भी खो चुके हैं लेकिन मैं तो देश के सामने बात रखने लिए जरूर कहूंगा जिस कॉंग्रेस ने सत्ता के लानश में सर्याम लोग तंद्र का गला गौंड दिया था जिस कॉंग्रेस ने दर्जनों बार लोग तंद्रिक तरीके से चून कर क्या ही सरकारों को रातों रात भंग कर दी थी बरखात कर दी जिस कॉंग्रेस ने देश की समिधान लोग तंद्र की मर्यादा को जैल के सलाकों के पिछे बंद कर दिया था जिस कॉंग्रेस ने अकभारों पर ताले लगाने तक की कोशिश की आवाज जो कॉंग्रेस देश को तोड़ने के नेरेटिव घड़ता का नया शौक उनको पादा हुआ है कि इतना तोड़ा कम नहीं है अब उत्तर दुक्षिण को तोड़ दे लिए बयान दिये जा रहे हैं और ये कॉंग्रेस हमें लोक्तंत्रा और फैडलिजम उस पर प्रवेचन दे रही है आदाने सभाबती जी जिस कॉंग्रेस ने नतिंग जाट और पाशा के नाम पर देश को बांटने में कोई कसर नहीं छोड़ी जिस कॉंग्रेस ने आतंगवाद और अलगावाद को अपने हित में पनपने दिया जिस कॉंग्रेस ने नौर्ट इसको हिंसा अलगाव और पिछड़े पन में धकेल दिया जिस कॉंग्रेस के राज में नकसलवाद के लिए देश के लिए एक बहुत बड़ी चुनाती बना करकर छोड़ दिया जिस कॉंग्रेस ने देश की बहुत बड़ी जमीन दुश्मनों के हवाले कर दी जिस कॉंग्रेस ने देश की सेनाओं का आधुनी करां होने से रोक दिया वह आज हमें राश्ट्रिय सुरक्षा और आंत्रिक सुरक्षा के लिए भाशन दे रहें जिस कॉंग्रेस ने आजादी के बात से ही कंफूज रही। उनको उद्योग जरूरी है कि खेती जरूरी है। उसी कंफूजन में गुजारा किया। जो कंफूज तय नहीं कर पाई कि नेशनलाइजेशन करना है कि प्राइबाटाइजेशन करना है। उलत्ती रही। जो कंफूज दौस वर्थ में बारा नंबर से ग्यारा नंबर पर आर्थिक बवस्ता ले आ पाई। दस साल में बारा से ग्यारा नंबर और आप बारा से ग्यारा आने में बहुत महनत नहीं पड़ती है। जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं, तो महनत और बढ़ती है। हम दस साल में पांच नंबर पे लिए और ये कॉंग्रेस हमें यहां आर्थिक नीज़्टियों पर लंडर पर भाषन तुना रही है आदर्ण ये सभापती जी जिस कॉंग्रेस ने OBC को पुरी तर्य आरक्षन नहीं दिया जिसने सामान्य वर्ख के गरीबों को कभी आरक्षन नहीं दिया जिसने बाबा साब के ब्रयाय बाबा साब को भारत रत्न देने योगजे नहीं माना अपने मी परिवार ये पडिरformation है वो हमें उपदर्स दे रहे हैं हो वो हमें सामाजी नाय पाट पड़ा रहे हैं आधनिया सभावती जी जिस कॉंग्रेस के अपने नेता की कोई गारंटी नहीं है अपनी नीती की कोई गारंटी नहीं है वो मोदी की गारंटी पर सवाल उठा रहे हैं आधनिया सभावती जी यहां एक शिकायत थी और उनको लगता है कि हम ऐसा क्यों कहते हैं हम ऐसा क्यों देख रहे हैं देश और दुनिया उनके दस साल के कायरकाल को ऐसे क्यों देखती थी देश क्यों नाराज हो गया इतना गुसा देश को क्यों आया अधनिया सभावती जी हमारे कहने से सब नहीं हुआ है खुद के कर्भों के फल और अब तो सामने रहते हैं वो कोई दूसरे जनम में नहीं होते हैं इसी जनम में है अधनिया सभावती जी कुछ हम किसी को बुरा में कहते हैं जब उनहीं को लोगाने बहुत कुछ कहा हो तो मुझे क्या कहने की ज़र होता है मैं एक वक्तव या सदन के सामने रखना चाहता हूँ मैं पहला कोट पढ़ रहा हूँ सदेश्यगन जानते हैं कि कोटेशन है सदेश्यगन जानते हैं कि हमारी ग्रोथ दीमी हो गई है और फिस्कल डेफिसिट बढ़ गया है महेंगाई दर बीते दो वर्सों से लगातार बढ़ रही है करंट एकाउंट डेफिसिट हमारी उमीदों से कहीं अधीक हो चुका है यह कोट मैंने पढ़ा यह किसी भाज़पा के नेता का कोट नहीं है नहीं यह कोट मेरा है आदनिय सभापती जी यूपिये सरकार के दस साल पर तत्कालिन प्रधान मंत्री आदनिय प्येम के रूप में रहे स्रिमान मनमोंसी जी ने कहा और खुद के कायरकाल में कहा यह हालत थी उन्होंने वणन किया था आदनिय सभापती जी अब मैं दूसरा कोट पढ़ता हूं मैं दूसरा कोट पढ़ता हूं देश में व्यापत गुस्सा है पब्लीक आफिस के मिश्यूज को लेकर बारी गुस्सा है इंस्टिटुशन का मिश्यूज कैसे होता था यह उस समय में भी मैंने नहीं कह रहा यह उस समय के प्रदानमंत्री प्रदानमंत्री पदपर डॉक्टर मन मोहनसी जी कह रहे थे उस समय व्यस्टाचार को लेकर पूरा देश सड़कों पर था गड़ी-गली में आंदोलन चल रहे थे अमें 30 है कोट पर दूए एक संसोधन की कुछ पंक्ति आ है इसको भी आप सुनिए टैक्स कलेक्शन में ब्रश्टाचार होता है इसके लिए जी एस्टी लाना चाहिए राशन की योजना में लिकेज होती है जिससे देश का गरिप से गरिप सबसे अधिक पीडी था है इसको रोकने के लिए उपाय खोजने होंगे सरकारी ठेके जैसे दिये जा रहे हैं उस पर शक होता है यह भी तत्कालेन प्रधान मंतरी आदरनीय मनमोनसी जी ने कहा था और उसके पहले और एक प्रदान मंत्री उन्हों ने कहा था कि दिल्ली से एक रुपे जाता है 15 पैसा पहुंचता है सुधार बिमारी का पता था सुधार करने की तयारी नहीं थी और आज बाते तो बड़ी बड़ी की जा रही है कॉंगरिस के दस साल का इतिहाद देखिए फ्रेजाइल फायो एकोनोमी में दुनिया में कहा जाता थी मैंने दुनिया के देखिए फ्रेजाइल फायो पालिसी पारालिसिस ये तो उनकी पहचान बन गई थे और हमारे दस्वर्ष टॉप फाइव एकोनमी वाज़़ अब बड़े और नेनाएक थैसलों के लिए दस साल याद किये हैं कि आदेनिया सभापती जी हम उस कठीन दौर से बहुत महनत करके सोच समझ करके देश को संक्टों से बाहर लाए है कि देश ऐसे ही आशिर्वाद नहीं दे रहा है आदेनिया सभापती जी यहां सदन में अंग्रेजों को याद किया गया अब राजा महराजाओं का तो अंग्रेजों के साथ गहरा नाता रहा था उस समय तो अब मैं जड़ा पूछना चाहता हूं कि अंग्रेजों से कौन इंस्पायर था मैं तो यह तो नहीं पूछूंगा कि कॉंग्रेज पार्टी को जन्म किस ने दिया था आजाजी के बाद भी देश में गुलामी की मानसिक्ता को किस ने बढ़ावा दिया अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो अंग्रेजों की बनाई दंड सहीता पिनल कोर्ड आपने क्यों नहीं बढ़ ली अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो अंग्रेजों के जमाने के सेंकड़ों कानून क्यों चलते रहे आप अगर अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो लाल बत्ती कल्चर ये लाल बत्ती कल्चर इतने दसों को बाद भी चलता है अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो भारत का बजेट शाम को पाच बजे इसले आता था क्योंकि बृटिश पार्लामेंट का सुबह शुरू होने का समय होता था ये भिटेन की पार्लामेंट के समय के अनुकोल शाम पांच बजे बजेट की परंपरा क्यों चलाई रखी थी आपने कौन अंग्रेजों से इंस्पायर था अपर आप अंग्रेजों से प्रेडित नहीं थे तो हमारी सेनाओं के चीनों पर आज भी गुलामी के प्रतीक अब सब क्यों बने हुए थे हम एक के बाद एक हटा रहे हैं अगर आप अंग्रेजों से प्रेडित नहीं थे तो राजपत को करतव्यपत बनने के लिए मोजिता इंतजार को करना परा अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो अंडमार और निकोबार इन विप समुहों पर आज भी अंग्रे जी सपता की निशान क्यों लटके पड़े थे। अगर आप अंग्रे जों से प्रफावित नहीं थे, तो ये देश के सेना के जवान, देश के लिए मन मिठे रहे। लेकिन देश के जवानों के सम्मान में एक बहुर मेमोरिल तक आप बना नहीं पाये थे, क्यों नहीं बनाया, अगर आप अंग्रे जों से इंस्पायर नहीं थे, प्रफावित नहीं थे, तो भारतिय भाशाओं को हीन भावना से क्यों देखा, स्थानिय भाशा में पढ़ाई क्यों प्रती, आप लोगों की बेरुखी क्यों थी, आदनिय सभापती जी, अगर आप अंग्रे जों से प्रेवित नहीं थे, तो भारत को मदर अद्यमोकरशी बताने में आपको कौन रुक ना था, आपको कौन मैस्शुस नहीं हुआ, कि दुनिया में, आदनिय सभापती कि आप किस प्रभाव में काम करते थे, और देश को सुनते, यह सारी बात है याद आने वादी है, आदनिय सभापती जी, मैं एक और उदाहन देना चाहता हूँ, कॉंग्रेस में नेरेटिव फ्लाया, और इस नेरेटिव का परड़ाम क्या हुआ, कि भारत की संस्कृति और संस्कारों मानने वाले लोगों को, बड़े हीन भाव से देखा जाने लगा, धक्यानों से मानने लगा गया, और इस प्रकार से, एक हमारे अतीत के पती, अन्याय करने की नौबत आई है अपनी अमानेता को गाली देते हैं अपनी अच्छी परंपराओं को गाली देते हैं तो आप प्रोग्रेसिव है इस प्रकार के नेरेटिव घड़े जाने लगे देश में और उसका नेत्रु को कहा होता था यह दुनिया भली बाते जानती है दूसरे द और स्टेटस बना दिया था यह लोग आज भी वोकल फर लोकल बोलने से बच रहे हैं मेरे देश के गरिवों के कलने आता था आज आत्मंदिरवर भारत के बात उनके मुह से नहीं निकलती है आज मेके निरिया कोई बोलता है उनके पेट में चुहे दोड़ने लग जाते है आजने सभापती जी आजने सभापती जी देश यह सब देख चुका है और अब समझ भी चुका है और उसी का पर्याम आप भूगत भी रहे हैं आजने सभापती जी राश्पती जी ने अपने अभिवाशन में विस्तार से सब चार सबसे बड़ी जातियों के विशे में हम सब को सम्मुदित किया था युवा नारी गरीब और हमारे अन्नदाता है हम जानते हैं इनकी समस्याएं ज्यादातर एक ठ्वबान हैं उनके सपने भी एक समान है और उसके समाधान अगर करने हैं तो थोड़ा उन्निस बिस का फरक पड़ेगा लेकिन इन चारो वर्गों के समाधान के रास्ते भी एक हैं और इसलिए उन्हों ने बहुत ही रुक्त रुक्त से राष्ट का बारदर्शन किया है कि इन चार स्थम्भों को मजबूत करिए देश विक्सीद भारत के तरफ प्रीजगति से आगे बढ़ेगा कि अगर हम 21 सदी में हैं हम विक्सीद भारत के सपन को इसी सदी में 2047 तक स्विकार करना चाहते हैं तो बीश्वी सदी की सोच नहीं चल चकती सवाइच बीश्वी सदी का स्वार्थी एजंडा मैं और मेरा वाला जो खेल है न को 21 सदी में देश को समरुद नहीं विक्सीद भारत नहीं बना सकता है कॉंग्रेस इन दिनों काफी बाते हो रही ही जाती की फिर से एक बार क्यों जरूत पड़ी उनको मैं तो नहीं जानता हूं लेकिन अगर उनको जरूत पड़ी है तो पहले ज़रा अपने गरिबान में जहांके उनको पता चले का क्या किया है दलीत पीछडे और आदिवासी कॉंग्रेस जन्मजात उनकी सबसे बड़ी बिरोधी रही है और मैं तो कभी कभी सोचता हूं अगर बाबा साम नहीं होते न तो शायद कि A.C.S.T. को आरक्षन मिलता कि नहीं मिलता ये भी मेरे मिल में सवाल होता हूँ आदान ये सराब दीजी और मैं ये कह रहा हूँ इसके पीछे मेरे पास प्रमान इनकी सोच आप से नहीं उस समय से ऐची है मेरे पास प्रमान और मैं प्रमान के सिवाए में यहां कहने के लिए नहीं आया और जब बाते महां से उठी है तो फिर तायारी रखनी चाहिए उनको मेरा परिच्छे हो तो हो चुका है दस साल हो गए एक बार और मैं हादरपुर्वक नहरूजी को हिंदियों नों ज्यादा याद करता हूं क्योंकि हमारे साथ्यों क्या पेक्षा रहती है कि अब देखे एक बार नहरूजी ने एक चिठी लिखी थी और यह चिठी मुक्हम मंत्रियों को लिखी थी मैं उसका अनुवाद पढ़ रहा हूं उन्होंने लिखा था यह देश के प्रधान मंत्री पंडित नेरूजी द्वारा उस समय के देश के मुक्हमंत्रियों को लिखी गई चिठी है अनुवाद पढ़ता हूं मैं किसी भी आरक्षन को पसंद नहीं करता और खास कर नौकरी में आरक्षन तो कता ही नहीं मैं ऐसे किसी भी कदम के खिलाब हूँ जो अकुशल्ता को बढ़ावा दे जो दोयम दर्जे की तरफ ले जाए ये पंडित नहरू ने मुख्यमंत्रियों को लिखी हुई चिठी है और तब जाकर के मैं कहता हूँ ये जन्मजात इसके विरोधी है नहरू जी कहते थे नहरू जी कहते थे अगर एससी एस्टी ओबीसी को नौक्रियों में आरक्षन मिला तो सरकारी काम का स्तर गिर जाएगा और आज जो आँकरी गिनाते हैं कि इतने यहाँ है इतने यहाँ है उसका मूल यहाँ है क्योंकि उस समय उन्होंने रोग दिया था तो रिकूट्मेंटी मत करो अगर उच समय सरकार में भरती हुई होती और वो प्रमोशन करते करते आगे बढ़ते तो आज यहाँ पर पहुंचते सभापती जी यह कोड का पड़ रहा हूँ आप वेरिफाइ कर सखते हैं मैं पंडियत नहरु का कोड पड़ रहा हूँ आप तो जानते हैं मेरु जी ने जो कहा वो कॉंग्रेस के लिए हमेशा से पत्थर की लकीर होता है नेरु जी ने कहा है पत्थर की लकीर उनके लिए दिखावे के लिए आप कुछ भी कहें लेकिन आपकी सोच ऐसे कई उदाहरणों से सिद्ध होती है मैं अन गिनत उदाहरण रिख सकता हूँ लेकिन मैं एक उदाहरण जरूर देना चाहता हूँ और वह उदाहरण मैं जम्मू कश्वीर का देना चाहता हूँ कॉंग्रेस ने जम्मू कश्वीर के एस सी एस्टी ओवीसी को साथ दसकों तक उनके अधिकारों से बन्चित रखा आटिकल 370 370 मैं हम कितनी जीतेगे उचकी बात अभी नहीं कर रहा हूँ आटिकल 370 को निरस्ट किया तब जा करके इतने दसकों के बाद एस्टी एस्टी ओवीसी को वो अधिकार मिले जो देश के लोगों को बरसों से मिले हुए तो इसको रोक के रखा था जम्मू कश्मीर में फॉरेस राइट एक्ट उनको प्राप्ट नहीं था जम्मू कश्मीर में प्रिवेंस अफ एट्रोसिटी एक्ट नहीं था यह हमने तिन सो सत्तर हटा कर यह अधिकार उनको दिये हुए हमारे ऐसी समुदाय में भी सबसे पीछे पीड़ी कोई रहा तो हमारा बालमी की समाज रहा लेकिन हमारे बालमी की परिवारों को भी साथ साथ दसक के बाद भी जम्मू कश्मीर में रहें लोगों के सेवा करते रहें लेकिन डोमिसाइल का अधिकार नहीं दिया गया यह है और मैं आज देश को भी अवगत करना चाहता हूं कि स्थानिय निकायों में लोकल सेल्फ गवर्मेंट में कि ओबी सी के आरक्षन का विदेग भी कल छे परवरी को लोग सभा में भी पारी हूं अधरनिय सभापती जी कि एस सी एस्टी ओबी सी उनको बड़ी भागिदारी ने में कॉंग्रेस और साथियों को हमेशा परेशानी रही है बाबा साथ की राजनीति को बाबा साथ के विचारों को खत्म करने के लिए कोई कसर उन्होंने छोड़ी देंगे वक्तब अबलेबल है चुनाव में क्या क्या बोलागा है वो भी अबलेबल है इतको भारत रत्म भी देने की तैयारी नहीं थी वो भी भाज़पा के समर्फन से और सरकार बनी तब बाबा साथ को फार्व कि इतना ही नहीं कि सिताराम केशरी अती पिछडी जाती से कॉंग्रेस पार्टिया देखें उठा करके फुटपात पर फैंड दिया गया वो भी सी वो वीडियो आवेलेबल है वो देश ने देखा शिताराम केशरी के साथ क्या हुआ और और अधनिय सभापती जी इनके एक मारदर्शक अमेरिका में बैठें सभापती जी इनके एक मारदर्शक अमेरिका में बैठें जो पिछले चुनाव में हुआ तो हुआ हुआ तो हुआ के लिए फेमस हो गए थे और कॉंग्रेस इस परिवार के काफी करीमी है उन्हों ने अभी अभी समिधान निर्माता बाबसाब करके उनके योगदान को छोट्या करने का बर्पूर प्रयास अधिया सभावत दी देश में पहली बाब एंड ये देख एक आदिवासी बेटी को राश्पति बनाने देता है उनको मिद्वार बनाए आपका हमसे वैचारिक विरोध हो वो एक बात है अगर हमसे वैचारिक विरोध होता आपने सामने केंडिडिट खड़ा किया होता मैं सबच सकता था लेकिन वैचारिक विरोध नहीं था क्यों क्यों कि हमारे अहां से गया हुआ देखती आपने उम्मीद्वार बनाया इसलिए वैचारिक विरोध नहीं था आपका विरोध एक आदिवासी बेटी के लिए और इसलिए आपने और ये जब सांगमा जी फुलाव लट रहे वो भी खादीवासी दोर्दी के उनके ताब भी एक क्या आया था सभापती जी राष्ट पती जी का अपमान करने की घटना एक कम नहीं है पहली बारी देखने हुआ है उनके जिम्मेबार लोगों के मुझे ऐसी ऐसी बाते निकली है सरम से माथा जूग जाए राष्ट पती के लिए ऐसी भाष्ट बुली गई है मन में जो कसक पड़ी है न वो कही ने कहीं इस प्रकार से निकलते रहती है कि अंडिये के अंदर हमने दस साल काम करने का मुका है हमने पहले दलीद को अरब आदिवासी को हमने हमेशा हमारी प्रात्पिक्दा क्या है जब हम हमारी सरकार के परफॉमंस के बात करता हूं एंडिये की जो गरीब करने आग की नीतियों की बाते करता हूं थोड़ा सथ अगर उस समाज को नी करते जानते हो अखिर कौन समाज ये लाभारती कौन लोग है जुगी जौपड़ी में किसको रहने के लिए जिन्दगी गुजरनी पढ़ नहीं है किस समाज के मुसीबतों से गुजरना पड़ता है व्यवस्ताओं से मंचीत रहना पड़ा कौन समाज है हम ने जीतना काम किया है यह स्टी अधिवासिशी समाज के लिए कच्ची बस्तियों में रहने वाले लोगों को पक्ता घर मिला है तो मेरे इस समाज के कंद्रों को कि स्वक्षता के भाव में हर वर्द मिमारी से जूजना पड़ता था उनको स्वच्च भारत अभ्यान का लाब देने का काम तबापती जी हमारी योजनाओं के तहत मिला है ताकि उसको अच्छी जिन्दगी जीदे काउसन मिला है इसी परिवारों के हमारी मास्ताएं बहने कि दुए से खाना पका पका करके अपनी स्वास्त के संकट को जेल रही थी हमने उद्गो उद्गो गैस दिया वही नहीं परिवारों के मुक्तराशन हो मुक्तियाज हो इसके लाभर्त यही मेरे परिवार है जो समाज के इस वर्ग के मेरे परिवार्जन है जिन के लिए हमारी सारी योजनाएं काम कर रही है आदर ये सभापती जी यहां पर कुछ ऐसा नेरेटिव रखा गया कम से कम कथ्यों को इस प्रकार से नकार रहा किसका भला होगा आप ऐसा करके अपनी क्रेडिबिलेटी भी खो रहे हैं अपनी प्रतिश्या भी हो रहे हैं आदर ये जभापती जी यहां सिक्षा के ब्रहमक आंकडे रखे दे गुम्रा करने का कैसा प्रयास होता है पिछले दस वर्स में स्कॉलर्शिप दे जाती है दस साल में उसकी भुद्धी हुई है इन दस वर्सों में स्कूलों में हायर एजुकेशन में नामांकन की संख्या भी बहुत बड़ी है और ड्रॉप आउट बहुत तेजी से कम हुगा आगर ये सभाबती जी जी आगर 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 दस साल पहले एक सो बीस एक लब्य मॉडल स्कूल थे आदर ये सभाबती जी आज चार सो एक लब्य मॉडल थे आप इन चीजों को क्यों न कारते हैं क्यों ऐसा करते हैं मुझे समझ निया आगर सभाबती जी पहले एक सेंट्रल ट्राइबल उनिवरसिटी थी आज दो सेंट्रल ट्राइबल उनिवरसिटी जी आदर इनिया सभाबती ये भी सच्चाई है कि लंबे अर्षे तक गरीत पिछड़े आदेवासी बेटे बेटियां कॉलेजों का दरबाचा तक नहीं देख पाते हैं मैं तो मुझे आथ हैं मैं गुजरात में जब सेम बना तो मेरे लिए चोकाने वाला एनालीसिस मेरे सामने है गुजरात में उमर गाहों से मैं जब वहां गया अब उस इलाके में मेरे आदेवासी बच्चों के लिए साइंस टिम की स्कूल नहीं होगी तो एंजीनेरिंग डॉक्टरी का तो सवाली का उड़ता है कि इसी मिनिमम चीजें उन और यहां पर क्या भाशन दे रहे जी आदेंडिया सभापती जी और मैं बताना चाहता हूं सदन को गर्म होगा संतो आप उस सदन में बैटे हैं वहां एक ऐसी सरकार आपके साथ बात करें कि ऐसी सरकार नेतुतों कर रही है जहां कितना बड़ा अब उस समाज का विश्वात बढ़ाई उनका हस्लिया बुलंद कीजिए वो देश की मुखे धाना में तेजी से आगे पड़े उसके लिए हम प्रयास करें सामोहिक प्रयास करें आप देखिए आदिवासी और हमारे स्सी समाज के विद्यार्थियों का नामांग कर मैं अब उच्च्छा में एस्टी विद्यार्थियों का नामांकन 65 परसेंट बढ़ा है हायर एजुकेशन में ओबी सी समगाज के विद्यार्थियों का नामांकन में 45 परसेंट बढ़ो थी और जब मेरे गरीब दलीत पिछड़े आदिवासी बंचीत उन परिवार के बच्चे हायर एजुकेशन में जाएंगे डॉक्टर बनेंगे इंजीनियर बनेंगे उस समाज के अंदर एक नया वातामन प्यादा होगा और उस दिशा में हमारी कोशी यहीं एक मुल्भूत समस्चाओं का समाधान करने के लिए थोड़ा समय लगे लेकिन मुझमुत ही थे काम करें और इसलिए हमने एजुकेशन पर इस पकार से बल देके काम किया है कृपा करके जानकारियों का भाव है तो कही हम जानकार या दे देंगा लेकिन ऐस सब्सक्राइब कम हो आपके सब्सक्राइब की दागत खतम हो जाए आप पर दया आजाती है कभी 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 है अधरिया सभावती जी सबका साथ सबका विकास है यह नारा नहीं है यह मोदी की गारंटी है और जब इतने सारे काम करते हैं मनुझे किसे ने कभीता लिख करके भेजी थी कभीता तो बड़ी लंबी है तुक उसमें एक वाक्या है मोदी की गारंटी का दौर है नए भारत की भोर आउट आप वारंटी चल रही दुकाने खोजे अपनी ठोर आउट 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 वारंटी चल रही दुकाने खोजे अपनी ठोर अदरीने जभा पती जी किस प्रकार से देश में निराशा फ्यलाने का प्रयास मैं ये तो समखता हूँ जो लोग इतनी निराषा की गर्त में डूप चुके हैं वैसे निराषा फेलाने का सामर्थ में भॹी बचा नहीं है। लेकिन देश में हर जग नहां बैट रहा हुआ निराशा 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 फ्लाने का जो खेल चल रहा है और सच्चाई को नकार करके हो रहा है और ना खुद का भणा कर पाएंगे ना देश का भणा कर पाएंगे आदरी सभापती जी हर बार एक ही गाना गया जाता है समाज के कुछ वर्गों को भड़काने के लिए बिना हकीकतों को ऐसे बाके बोल दी जाते हैं मैं जड़ा देश के सामने कुछ हक्ते कर दे बोलना चाहता हूं और मुझी विश्वार से मिडिया इस विश्व पर जड़ा डिबेट कर ले ताजी पता चाहिए आदेनिया सभापती जी यहां पर सरकारी कंपनियों को लेकर हम पर भाती भाती क्या आरोप लगे क्या क्या रोप लगा ही जा रहा है शीर प्वैर माथा कुछ नहीं बदर लगा दे चलो अब देखिए देश को याद है मारूती के शेरजा क्या खेल चल रहा था वो जमाने में हेडलाइन बना करती थी मारूती शेर का क्या चल धा मैं उसकी गहराएं में नहीं जाना चाहता हुआनों को वहां तक पानी पहुंचेगा कि शाइद यहाए पर करण लग जाएदा इसे में वहां तक जाना नहीं चाहता हुआ आधनिय सभापती जी आधनिय सभापती जी देश को जानना जरूरी है अधनिय सभापती जी मैं तो आजाज भारत में पाता हुआ हूँ मेरे विचार भी आजाज है और मेरे सपने भी आजाज है तो फुलादी की मांसिक्ता कोई जीने वाले है उसके बाद और कोई चीज़े नहीं है वही पुराने कागेड लेकर लेकर के दूनते रहते कि आदेनियों सभाब पताजिए कॉंग्रेस ने कहा कि हमने पीएश्यू बेच दिये पीएश्यू डुबो दिये बाती बाती की बातें यहां दूने और बरिष्ट लोगों के मुझे सुनदा था याद किजिए बीएस एनल एमटी एनल को बरबाद करने वाले कौन थे वो कौन सा कालखन था जब बीएस एनल एमटी एनल बरबाद हो चुके जरह याद कीजिए हेल उसकी दुर्दसा क्या करके रखी दी बरबादी और जाकर के गेट पर भाशन देकर के 2019 का चुनाव लगने का इजेंड अता होता था एचेल के नाम पर जिन्होंने एचेल को तभा कर दिया था वो एचेल के गेट पर जाकर के भाशन जाड रहे थे हाद इंडिया सभावदी की एर इंडिया को किस ले तबाह कर दिया किस ले बरबाद कर दिया यहालत कौन लाया था कांग्रेस पार्टी और यूपी ए यह दाज साल की उनकी बरबादी से मूह नहीं मोड़ सकते हैं देश बड़ी भाथी जानता है और कि अब मैं हमारे कारकाल के तुरा सफलता की बात बतारा चाहत रहा हूं है आधनिया सभापती जी आज जिस बी एस एनल को आपने तभा करके छोड़ा था ना वो बी एस एनल आज मेडिन इंडिया फोर जी पाईव जी उस तरफ आगे बढ़ रहा है और दुनिया का ध्यान आकर्षित कर रहा है आधनिया सभापती जी एटेल के लिए इतने भ्रम फलाए आज रकॉर्ड मैनिफ स्ट्रक्चरिंग एचेयर देता है रकॉर्ड रेवेन्यू जनरेट कर रहा है एचेयर जिसको लेकर के इतने जो होने चलाए और करनाटका में एशिया की सबसे बड़ी हेलिकॉप्टर बनाने वाली कम्पनी है चेयर बन देता है कहां चोड़ा था कहां जाके लगा लगा है आपने पहुचाया आदेगी सभवती जी एक कमांडों यहां नहीं है एप लाइसी को लेकर भी पतानिक कैसे कर दे बड़ी विद्वत्ता पूर्ण बयान देते थे लाइसी का ऐसा हो गया लाइसी का वैसा हो गया लाइसी का चाहे बोड़ी और तरीका यही है किसी को बढ़ात करने अफ़ा फ्लाओ जूट फ्लाओ ब्रम फ्लाओ और और टैंग्डी भाई है गाउं में किसी का बड़ा बंगलो हो लेने का मन करता हो लेकिन हात ना लगता हो तो फिर हवा पहला देते यह भूतिया बंगला यहां जो ज लेता नहीं फिर प्रजा करें लपग लेते लाइसी लाइसी का चलाया आज अधनिय सभाबती जी मैं सीना तान करके सुनाना चाहता हूं आखें उची करके सुनाया चाहता हूं आज आज एलाइसी के शेर्ट रिकार्ड्स तरपर्टेड हो रहेते हैं जो अधनिय सभाबती जी अब प्रचार किया जा रहा है पीएसी बंद हो गए पीएसी बंद हो गए अब उनको तो याद भी नहीं होगा क्या है बत कि जिन्हें पकड़ा दिया बोलो बोलो 2014 में देश में 234 पीएस उसते हैं 234 उनके यूपीए के दस साल केकाल करने हैं अब 14 में जब उन्होंने छोड़ा 242,34 आज 254 है 234 थे 254 है अब भाई कोई कौन सा एरिथमेटिक वो जानते हैं बेच दिये अब बेचने के बार 3250 हो गया क्या क्या आप कर रहे हैं आप लोग आधने सभापती जी आज अधिकतर पीएस यू कि रिकॉर्ड रिटन दे रहे हैं और इन्वेस्टर्स का भरोसा पीएस यू की तरफ बढ़ रहा है चो छोटा से अभी शेर बाजार जानते इनको समझ आता है नहीं समझता है तो किसी को पूछो आप सभापती जी देखिए बीएस यू पीएस यू इंडेस में बीते एक वर्ष के दोरान लगभग दो गुनी उच्छा हुई है आधने सभापती जी दस साल पहले हैने 2014 चार से 2014 के बीच की बात कर था पीएस यू का नेट प्रॉफिट करिब करिब 7 लाग करोड था और इस दस वर्ष में पीएस यू का नेट प्रॉफिट ठाई लाग करोड है दस वर्ष में हमारे दस वर्ष में पीएस यू की नेट प्रॉफिट 9.5 लाग करोड से बढ़ करके 17 लाग करोड हो गई है कि अधरी सवाब देगी इनका हाथ जहां भी लगता है न उसका डूबना क्य हो जाता और उसी यही दसा करके उन्होंने छोड़ी थी हम मेहनत करके इतनी बहार लाए इतनी प्रतिश्णा बड़ी है आपको खुसी होनी चाहिए ब्रह्म मत पहलाए बाजार में हरा हवा ऐसे न पहलाए कि देश के सामाने निवेशक के मन को उल्जन में आ जाए ऐसा काम आप नहीं कर सकते अधानिय सभापती जी इन लोगों की मर्यादा इतनी है अब इनों ने अपने उवराज को एक स्टार्टप बना करके दिया है अब वो नॉन स्टार्टप है ना तो लीट हो रहा है और वो लॉच्च हो रहा है अधानिय सभापती जी आप पिछली बार भी इतनी साथी जो रहो तो लो कितना बजाया था अधानिय राजपती जी आधानिय सभापती जी बदाई हो बदाई हो बदाई हो जबको बदाई हो आदेनिया सभाबती जी मेरा सभागे रहा कि मुझे लंबे समय तक एक राजी के मुख्मंति के नाते देश की और जंता की सेवा करने का आउसर मिला अधर अधर इसलिए में रीजनल एस्पिरेशन देशन को बहुत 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 सवाज़ता है कि उस प्रोसेस से निकला वह जिसे हमारे यहां दिख भीजे जी उनको फली बाती समझ आटा भी एक राज्य के लिए क्या होता है हम लोग उस इसी दुनिया से निकल करके Gः तो हमें अनुभव हैं पता है तो एसे लोग है यहां जिनको इसारी चीजों का पता है देवगणा छाब है तो इनूवी इन सारी चीजों का पता है ते हम इसका महात्मा ही समझते हैं, हमें कोई किताब हम नहीं पढ़ना पढ़ता है, मनुहों करकर क्या आए हैं, और ये भी सत्चा ही के साथ है, दत साथ, UPA की पूरी शक्ति गुजरात को क्या कुछ न करने में लगी हुई थी, अब कल्पना नहीं लेकिन मैं आसु नहीं बहाता, मैं रोना है, रोकर रोने की मेरी आदत देजी, लेकिन कब भी उतने संकटों के बावजुद भी, उतने जुन्म के बाद भी, हर प्रकार की मुसिबतों को जेलते हुए भी, मेरी तो मुसिबत ऐसी थी ति किया किसी मिनिस्टर से मिजी अपर कुस्ति हैं, मैं फोन पर बात कर लूँगा, लेकिन कहीं फोटो फोटो निकल गए, यह डर रहता था, यहां मंत्रियों के डर जासा था, अब थेर उनकी मुसिबतें मैं समझ सकता हूँ, मेरी आएक बार बहुत प्राकृतिक आप गाई, मैंने उसमें प्रधान मंत्री जी क बड़ा रिक्वेस्ट किया का आप आईए, एक बद जड़ा देख लीजिए, उनका कारकम बना, फिर साब एक एडवाईजिर कमिटी बनी थे, वहां से हुकम आया, तो कोई हेलिकॉप्टर से हवाई निक्षन करें, वो तो मैं समझ सकता हूँ, साब वो कारकम बदल करके सा आजी में गये, तो मुझे आद नहीं रहा था, और बोले हम आवाई यहां से उपर से देख लेंगे, हम गुजरात में नहीं आएंगे, मैं सूरत पहुंचा हुआ था, वो आने वाले थे, मैं जानता हूँ आखिर में क्या हुआ होगा, तो आप कल्पना कर सकते साब, प्रा इश्के विकास के लिए राज्य का विकास, भारत के विकास के लिए गुजरात करेंगे, और हम सबको इसी रास्ते पर चलना चलने हैं, हम राज्यों का विकास से ही रास्ट्र का विकास कर पाएंगे, इस पे कोई विवाद नहीं हो सकता है, कोई विवाद नहीं हो सकता है, और मैं आपको विश्वात देता हूँ सभापती जी राज जबेर एक कदम चलता है तो दो कदम चलने की ताकत देने के लिए कोपरेटिव फैटरलिजम क्या होता है और मैंने तो हमेश्य कहा है कॉंपिटरिटिव कोपरेटिव फैटरलिजम हमारे राज्यों के बिच में तंदूरस पर्दा हो ताकि हम Τेजी से देश पे आङे बने एक एक सकाराथ पर सोच के साथ हमको चलने के जरूरत है और मैं ये राज्य में था तब भी इसी विचारों को लेकर करके काम करता था इसलिए चुपचाप सहता भी था कोवीड एक उदारन है इतना बड़ा संकट आया दुनिया का ऐसे संकट के समय राज्य के मुख्य मंत्रियों के साथ 20 मैठे के की उसका अलखन में एक एक बात का भीचार को मसकर के साथ दे करके और सभी राज्यों का सहयोग एक टीम बिन करके ऋब केंडरों और राज्यों ने काम किया दुनिया जिस मुसिवत को जेल नहीं पाई हम सबने मिल करके किसी एक को क्रेडिट मैं कभी नहींका सबने मिल करते इस देश को वेटाने के लिए जो हो चुक्त राज्यों को भी उसकी क्रेड़िट लेने का पुरा अधिकार इस सोच में हमने काम किया अधनी सभापते जी जी ट्वेंटी का आयोजन है हम दिल्ली में कर सकते हैं हम दिल्ली में बड़े बड़े नेताओं के बीच रहे करके सब कुछ क्या नहीं कर पहले हुआ है हमने ऐसा नहीं किया हमने जी ट्वेंटी का पूरा यश्ट राज्यों को दिल्ली में एक विटिंट की तो राज्यों मे कि यह गलती से नहीं हुआ योजना के तरीके से हुआ है मेरे लिए किसका किसकी सरकार है इसके आधारपन पर देश नहीं चलाता है हम सब मिलकर के देश आगे बढ़ाना चाहते हैं इस भूमिका से काम किया है मेरे आने के बाद आ रहे सा थोड़ा है पहले भी आते थे आज विदेश की महमान आते हैं तो मेरा आगरा रहता है कि आपको एक दिन किसी राज्य में जाना चाहिए मैं उनको लेती कि जाता हूं राज्यों में ताकि उनको पता चले कि मेरा देश शानक दिल्ली नहीं है मेरा देश चिन्नेज में भी है मेरा देश बैंगलूरू में भी है मेरा देश हाइदरबाद में भी है मेरा देश पूरी में भी है भूम्रेस बर्दा भी है मेरा देश कर्काना की नभात पूरे दुनिया को मेरे देश के हर्ट और इसके लीए कोशिस करृते कि सर्कार सँहिए रसवाइब को सभग इसकर तरजी पर नहीं तोलते हैं एक एक इमामदारी से इस देश के भविशय के लिये पूरे विश्त मेरे भालत को जाने इसके लिए हम इस प्रयास करते हैं और मैं अभी भी जन्रवरी को इतना बड़ा काम रहते हैं सब को मानू मैं उसके बाद मी मैं 25 तारीकों फ्रांस के राश्पतिकों राधिस्वान की गलियों में गुमा रहा था मैं उनिया को पता जालेगे मेरा राधिस्तान ऐसा है आधर निया सभावत ही जी हमने एक बहुत बड़ा कारकम लिया जिसकी विश्व में एक मोडियल के रुप में चलता हो रही है एस पिरीश्नल डिस्टे की जो सफलता है उस पर 80 पर संट भूमी का मेरे राज्यों के सहयोग किया राज्यों ने जो सहयोग किया उन्होंने एक ठेज्टी की मेरी थामणा को समझा आज इस एस्पिरेश्नल डिस्टी को आगे बढ़ाने प्रिकामा यह अस passenger है राज्यों से मिल रहे हैं और जो राज्य वो राज्य की आउसत में भी आखरी पायदान पर खड़े थे वो आज नेशनल एवरेज के साथ कॉंपटिशन करने लगें यह दिश्टिक कभी पीशेडी दिश्टिक माने जाते थे यह सब कर सेयोग से हो रहा है और इसलिए हमारे कारिकमा की देश के भविश्य को बनाने की है अज देश का हर कोना हर परिवा विकास के फ़ल प्रात्त करें यह हम सप्ता दाइत्व है और हम उसी जिता में जाना चाहते हैं हम हर राज को उसका पूरा हग भी देना चाहते हैं लिकिन मैं आज एक एहम बुद्धे पर मेरी पीड़ा व है एक राष्ट हमारे लिए है तो जमीन का ठुकड़ा नहीं है हम सब के लिए एक काई ऐसी है जो प्रेणा देने वाली काई है जैसे शरीर होता है शरीर में जैसे अंगांगी भाव होता है अगर पैर में काटा लगे तो पैर यह नहीं कहता है हाथ कभी नहीं सोता है कि मुझे क्या पैर को काटा लगा है पैर पैर का काम करेगा पल बढ़ में हाथ पैर के पांग पहुंच जाता है काटा निकालता है अगर देश देश का एक कौना अगर शरीर का एक अंग अगर काम नहीं करता है तो पूरा शरीर अपंग माना जाता है शरीर जिस प्रकार चाहिए अगर देश का भी कोई कोई खेत्र काहसे मंचीत रह जाएगा तो देश विख्षित नहीं हो सकता है और इसलिए हमें भारत को एक अंगांगी भाव से देखना होना चाहिए उसको टुकड़ा में नहीं देखना चाहिए जिस प्रकार जींदर भाषा बोली जा रही है देश को तोड़ने के लिए राजरीतिक स्वात के लिए नए नेरेटिव गड़े जा रहे है एक पुरी सरका के खेल के अंदर जाकर के मिड़ल एक आएगा तो क्या हम यह सोचते हैं कि तो जारखन का बच्चा है तुरा देश कहता है ने कि अगर देखते हैं और देश हजारों करोड रुपया हजारों लाखों रुपया खर्च करके उसको अच्छे कोचिंग के लिए दुनिया के कैस करोड़ लोगों कर रेकाइं देश का करोणलों लोगों कर रुपयेदी इसको र пл costume करोड़ों का लुपया हमें बैकंते ऑंका है देश को नहीं मिल्सक्ति कैसा सोच सकते हैं के बैसिन उस शहर में बनीती इसनरे देश के और भागों को इसका लाब नहीं मिलेगा यह सोचें यह बहुत बहुत दुखत कि बाद है। दुखना चाहता हूँ अधरनीय स्वापति जी। क्या अगर हिमानायका टेहना सुरू कर दें हिमानायका बोलना सुरू कर दें कि नदिया मेरे करेंगा है वो कहे दे कोईला नहीं मिलेगा यह हमारी संपति है जा तुम अंधेरे में घुजारा करो देश कैसे चलेगा अधादनीय सभापति जी ऑक्सिजन कोविड के समय हमारी यह ऑक्सिजन के संभावनाय पूरविकारय जो उध्योग है उसके देश के पूरे देश को ऑ करके भी देश को अक्सीजन पहुचा या थेषक अंदर ये था तोड़ने का क्या प्रयास हो रहा है क्या इस प्रлагास आदेश को हमाराँ हमारे मण। है जी मौत शहरा देश को तोड़ने में की ने ने sacrifice खोजना बंद कर दीजिए देश को आगे बढ़ना है देश को एक साथ लेकर के चलने का प्रयाथ हिजिए अधरिया सभापती जी पिछले दस वर्ष नीतियों निर्मान के अधर्णिया सभापती जी अधर्णिया सभापती जी नए भावत की नई दिशा दिखाने के लिए जो दिशा में पकड़िये जो निर्मान कारिय हमने लिए हैं बीत एक दसद में हमारा पूरा फोकस बेसिक सुमिधाएं जरूर मिले उस पर हमारा ध्यान के इंदिर दरहा है अधर्णिया सभावती जी हर परिवार का जीमन स्तर उपर उठे उसके जीवन में इस आप लिविंग बड़े अब समय के मां है उसके क्वालिटी ओफ लाइट में हम कैसे सुधार लाए हम आने वाले दिनों में हमारी पूरी शक्ति पुरा सामर्त है इज अप लिविंग से एक कदा आगे बढ़ करके क्वालिटी ओफ लाइब की तरफ हम बढ़ाना चाहते हैं हम उसके लिए जाएंगे अधनिया सभापती जी आने वाले पांच वर्ष नियू मिडल्स का लास जो गरीबी से निकल करके बहार आए है ऐसे नियू मिडल्स को नहीं उच्छाई और ससकता वाना लिख लिए हम अने एक वितकार को पहुंचाने के पूरा प्यास करने हैं और इसलिए हमने सामाजिक जन्याएगा जो मोदी कवच दिया ने उस मोदी कवच को और मजबूत बना और ताकत देने वाले हैं आजकल जब हम कहते हैं कि 25 करोड़ लोग गरीबी से बहार आए तो ऐसा कुतर के दिया जाता है कि 25 करोड़ बहार आए तो फिर 80 करोड़ को खाना अनाज को देते हो आज बीमार वेक्ति हॉस्पिटल से बहार आजाए तो भी डॉक्टर कहता कि कुछ दिन इसको ऐसे ऐसे समालिए खाने में परेजी रखे ठिक ना करिए फ़ला ना करिए क्यों कहीं दुबारा बहां मुसीबत में आ जाए जो गरीबी से बहार निकला है ना उसको जादा समालना ताकि कोई ऐसा संकर्णा करके फिर से गरीबी के तरफ लपकने जाए और इसलिए उसको मजबूती देने का समय देना चाहिए यह समय हमने गरीब को मजबूता कि वह फिर से वापिस दर्थ में डूबने जाए हम पांच लाख रुप्य आईश्पांड का देते ने उसके प ज़रूरी है उतना गलती से भी गरीबी के तरफ पीशे न चला जाए उसके लिए ध्यान रखने के आवश्चका है अब इसलिए हम अनाज देते हैं अनाज देते रहेंगे किसी को पुरा लगे या न लगे 25 करोड गरीबी से बाहर निकले हैं नियो मिडल क्लास हुए है ले और इसलिए इसलिए हमारी योजना जारू रहेंगी है आदनी सभापती जी जानता है आदनी सभापती जी और इसलिए मैंने गारंटी दी है मेरी गारंटी है गरीबों के पांच लाख रुपे तक की गिलाज की सुविदा आगे भी मिलती रहेगी मेरी गारंटी है बोधी की गारंटी है 80% डिसकाउंट से जो दवाईयां मिल रही है जो दवाईयां मिल रही है जिसका लाब मद्यमबर गरीब को मिल रहा है वो मिलता रहेगा अगी निये स्वाबति जी मोधिन की दरण की है कि किसानों को जो सम्मान निदी मिल रही है वो सम्मान निदी चालू रहेगी ताकि विकास की यात्रा में वो ताकत के साथ जूर जाए आधनिय सभापती जी गरीबों को पक्के घर देने का मेरा अब्यान है अगर परिवार बड़ा होता है नया परिवार बनता है पक्के घर देने का मेरा कारकम जारी देएगा नल से जल योजना मेरा पक्ता इरादा है और मेरा पक्की गरंटी है किंदल से जल हम नए साउचाले बनाने की जरूत पड़ीगी मेरा पक्की गारंटी है यह काम सारे तेजी से तलेंगे क्योंकि विकास का जो रास्ता विकास की जो दिशा हमने पकड़ी है इसको हम किसी भी हालत में जरा भी धीमी नहीं होने देना चाहते हैं हादनिय सभापती जी हमारी सरकार का तीसरा टम दूर नहीं है कुछ लोग इसे मोधी 3.0 कहते हैं इंडिया मोधी 3.0 विच से भारत की नीव को मजबूत करने के लिए पूरी शक्ति लगा देंगे हादनिय सभापती जी अगले पांच साल में भारत में डॉक्टरी की संख्या पहले के तुन्ना में अनेक बढ़े अनेक गुना बढ़ी के मेडिकल कॉलीजों की संख्या बढ़ेगी इस देश में इलाज बहुत सस्ता और सुलब हो जाएगा आदनिय सभापती जी अगले पांच साल में हर गरीब के घर में नल से जल का कनेक्शन होगा आदनिय सभापती जी आने वाले पांच साल में उन गरीब को पियम आवाज जो देने हैं एक भी बंचीत में रहे इसका फक्का ख्याल दखाएगा अगले पांच साल सोलर पावर से बिजली बिल जीरो और ठीक अगर आयोजन करेंगे तो अपने घर पर बिजली बना करके बेज करके कमाई कर पाएंगे यह अगले पांच शाल का कारकम है आधनिय सभापति जी अगले पांच साल देश में पाइप से गैस के कनेक्षन पूरे देश में नेटवर्क बनाने का परफुट ये पुन्यास किया जाएगा सभापति जी आने वाले पांच साल हमारी युवाज शक्ति का दम पूरी दुनिया देखेगी आप देखना आधनिय सभापति जी हमारे युवाज स्टार्ट अप्स युवाओं के युनिकॉन इसकी संख्या लाखों में होने वाली है और इतना इने टीए टू टीए ट्री सि जी नएने स्टार्ट अप से उसकी नई पहचान के साथ उभरने वाला है यह मैं पांच साल का चित्र मेरे सामने देख रहा हूं आधनिय सभापति जी रीसर्ट फंडिंग उसकी वृद्धी का प्रभाव आप देखा पिछले साथ दसक में जीतने पैटेंट लहीं हुए है उतने रिकॉर्ड प्रेटेंट फाइल होने का दिन आने वाले पांट साल का मैं देख रहा हूं आधनिय सभापति जी आज मेरे मद्धंबर के लाखों बच्चे विदेशों में पढ़ने के लिए चले जाते हैं मैं वो स्थिती लाना चाहता हूं कि मेरे बच्चों के लाख उतने परिवार का पैसा बचे उसलिए में कहता हूं आधनिय सभापती जी आने वाले पांच साल आप देख रहा कोई भी इंट्रेंडेस्टल खेल की कॉम्पेटिशन ऐसे नहीं होगी जिसमें भारत का जंडे हर जगा पर नहीं पर देखने वाला हूं पांच साल खेल जग मोर्ड पूरी तरह टांस्फम होने वाला है अगले पांच साल में गरीब और मिड़िल कसको पेल और शांदार यात्रा की सुवीदाव बहुत आससानी से मिलने वाली है देज मिलने वाली है पूरी ताकत से बहुता होने वाली है अगले पांच साल में देश बुलेट ट्रेन भी देखेगा और देश बंदे भारत प्रेन का विस्तार भी देखागा आधनी सभावती जी अगले पांच साल में आत्म भीरबर भारत का भियान नई उचाई पर होगा देश हर छेत्र में अत्म देवर होता नजर आएगा अधनी सभावती जी आने वाले पांच साल में मेड इन इंडिया सेमी कंड़क्टर दुनिया में हमारी गुंज होगी इलेक्ट्रोनिक का गूट में वह चीफ होगी जिसमें किसनकिस भारतिय का पसीना होगा आधनी सब दुनिया की बाइजार में एक नई व्यति का सामर्त आने वाले पांच साल में देखेगा आधनीय सभापती आज देश लाखों कडोर रुपय करते हैं इंपोर्ट करता है अपनी उर्जा जरूतों के लिए हम जादा से जादा आत्मनिर्फर बनने की दिशा में काम करेंगे और मुझे वि पैंडन्स ही है वो कम करने या सभल होंगे इसे इतना ही नहीं हादा आधनीय सभापती जी ग्रीड हाइड्रोजन भ्यान हम धुनिया के बाजार को लालाइद करने की दिशा में आगे बट रहे हैं हमारा ग्रीड हाइड्रोजन पुर्जा जुरूतों को पूरा करने का सामर व्वश्टा मिले इसकी ववश्टाउगी अधनीय कि सभापती जी जब मैं 20 पर से इसे रोड की बात करता हूं उसका सीधा लाब मेरे देश के किसानों को होने वाला है इसकी हजारोग करोड रुपया खाज लेते हैं लेकर आज भी आज़ारोग करोड रुपयों कंखाने का तेल हमारे देश के किसानों पर मुझे भरोस भाऊते हैं मेरे देश बहुत एक आत्मतर देरबर पांप साल में हो जायेगा और जो पैसा बचेगा मेरे देश के किसान की जिब में जाएगा जो आज भी देश के बाजार में जाता है। की ताकत बढ़ने वाली है। आधन ये सभावती जी। येन के मादम से मैंने मिलेट का भ्यान चलाया। स्री अन्नतर के राते आज हमने उसकी पहचान दी है। दूर दही देखता हूं। जब कि आने वाए पांच साल में दुनिया के बाजार में सूपर फूड के रुप में म सभावती जी। ड्रोन खेतों में एक नईस किसानों की ताकत बन करके उखने वाला है। 15,000 ड्रोन दीदी का कार का मौल देनी हम लॉंच कुर चुके हैं। ये तो शुरुवात है। आगे बहुत सफलता दिपती है। आधन ये सभावती जी। हम नैनो टेक्नोलोजी को सभावती की दिशा में सफलता पाई है। और आज एक बोरी भर खातर लेकर के घुमने वाला किसान एक बॉटल के खातर से कम चला रहेगा। अधने सभावती की सभकारिका खेत्र में हमने एक नई मिनिस्ट्री बना ही है। उसके पीछे इरादा है कि सभकारिता का पुरा जना अंदोलग नई ताकत के साथ उपरें और 21 सदी के आवश्यक्ता को अनुसार उपरें उसको भियम और उसका सबसे बड़ा लाग हम दो लाग बनारन का काम जो हाथ में लिया है जो पांच साल के भीतर भीतर वो पूरा हो जाएगा छोटा किसान को भी अपनी प्यादार पक्का में कहता हूं नए रेकॉर्ड बनाने वाले हैं आज हमारे पश्रू की संग्या है लेकिन दूद की उत्पादन का मैं हम इस्टी को भदन देंगे फीशा रहेंगे एक्सपोर्ट करने की दुनिया में हम बहुत बड़ी तेजी से विकास करेंगे यह भी मेरा प्रवा हो बहुत अच्छा है पांच साल के भीतर भीतर किसानों के एक नई संकडम की शक्ति और क्रिशी उत्पादन में वैल्यू की ताकर यह लाप मेरे देश के किसानों को अवश्य मिलने वाला है आदर्य सभापती जी ट्वेंटी की सभलता ने साप कर दिया है और दुनिया में कोविट के बाद जो खुलापन आया उस खुलापन का सबसे बड़ा लाब हमने देखा है कि विश्व का ध्यान भारत की तरफ गया है और इसलिए एक बहुत बड़ा शेत्र टूरिजम आने वाले दिनों में होने वाला है और जो सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला है आज विश्व के कई देश हैं जिसकी पूरी एकॉनोमी टूरिजम पर निर्बर हैं भारत में भी बहुत से राजय से बन सकते हैं जो उनकी पूरी एकॉनोमी का सबसे बड़ा हिस्सा टूरिजम होगा और वो दिन दूर रही है जिन नीतियों को लेकर घहम चल रहे हैं भार मैं मैं फिंटेक की चर्चा करता था तंबेजरा आउट आउट आप बॉक के बाते कर रहा हैं वैसा लोगों को लगता था आउट डेटेट सोच वालों के लिए सामर्त का भावता लेकिन मैं पूरा विश्वास से कहता हूं आदारी सहवापती जी आने वाले पांच लंका बेजने वाना है और डिजिकल व्यवस्थाएं भारत के सामर्त को बढ़ाने वाली है विश्व मानता है कि AI का सबसे ज्यादा उप्योग कोई करने का सामर्त के चिद्देश में होगा लेटेस से लेटेस टेक्नोलोजिय को उप्योग मेरा देश करेगा आदेनी हुआरत का नाम रोशन हो रहा है हमारे वेज्यानिकों का प्राकम रगाना वाला और आने वाले पांच साल का जो कारेकम है na डिजो लगपती दीदी ये अपने आप में हमारे बेटियों के उत्रसी गाठा निकरते हैं अने वाले पांच हर साल धारत कभी हम सुरा करते देश्वनी म्यूग था मुझे वो दिन दूर नहीं दिखते जब पांच साल में वो मजबुत निव आएगी और 2047 तक पहुंते पहुंते ये देश उस सुने में उनको प्रसे चीने लगागा इस बिस्वास के लाजो को आगे निया सभामरी विक्सित भारत ये शब्दों का खेल नहीं है ये हमरा कमिटमेंट है और इसके लिए हम समर्बिभ भाव से हमारी हर सांस उस काम के लिए है हमारी हर पल उस काम के लिए है, हमारी हर सोच उस काम के लिए समर्पित है, उसी एक भावना के साथ हम चले हैं, चल रहे हैं, चलते रहेंगे और देश आगे बढ़ता रहेगा, यह मैं आपको विश्वास होगा, आने वाली सदियां, इस सवनकाल का इतहाद मैं रंकित करेगी यह विश्वास मेरे मन में इसलिए हैं, देश की जनता और मिजाज मैं भली बात इस्कमत पाता हूं, देश बढ़लाव के दस साल के अनुखों को देखा है, एक एक खेतर में जो बढ़लाव देखा है, वो तेज गती से बढ़लाव, जीवन के हर खेतर में, जीवन के हर खे लिश्यले का हिस्सा है। अधरी अध्या भडी इस सबस्क्राइब को लुए उसके कांग देश के सामने सथं पर रखने का अवसर मिला और सदन की पुरी साक्षरत्र परके से विचार रखने का अवसर मिला है। मुझे विश्वास है कि देश जिनकी वारंटी खतम हो गई है उनकी बाते सुनने ही सकता है जिसकी गारंटी की ताकत देखी है उसकी विजारों के विश्वास करते हुआ कि रहे एक बार आधेनिया सभापती जी आपका रुदे से आभार व्यक्ते करता हूं और आधेनिया राष्पती जी को मेरी तरफ से उनके या ख्यान के लिए आधर पुर्वग, अभिनांदर और आभार व्यक्ते करते हुए मैं मेरी वाणी को विराम देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद जी आधे-ाधे-ाधेजिए जेओ आधे-ाधे-ाधे-ाधे-ाधे-ाधे-ाधे-ाधे-ाधे-ाम-म-1-2- मेरी आभार विरे दाह्टी ज Sorgenे करते हूजी जेये रहिआधं धन्यवाद्यर से दायर च precisवते हूं झाल झाल